दोस्तों अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें तिक हम लागते रहते हैं नहीं बिजनेस आइडियाज और नहीं जनकारी केवल आपके लिए दोस्तों ये मैं आपके लिए आज एक नन्य बिज़नेस लेकर आया हूं जो सक्रीव मेकिंग मशीन है आपका हमारे यूटीब चैनल में सख मशिनरी नानगना मशिनरी अनमोल मशिनरी में आपका सवागता है ये आपके इसमें फूल थ्रेड जो वोडन स्क्रिव में लगते हैं हर जगा में ये सभी स्क्रिव बनाने वाली मशीन है ये इसका हैड देखो फिल्प हैड है ये वाला जिपसन स्क्रिव ऐसे वाले स्क्रिव बन जाते हैं ये मशीन जो हैडर मशीन है इसमें हैड बन जाता है ये हैडर मशीन है इससे काफी production निकल जाती है इसमें एक और वायर stand ये वायर stand है वायर stand में रोल लगता है इसमें रोल का रोल लगेगा रोल लगने के बाद आटमाटिक इसमें cutting होके head बन के अपने अप screw नीचे आता जाएगा फिर इसके बाद में अभी इसके दो यह है पूरा fort यह जैसे यह बन रहा है यह देको यह देखिए head बन रहा है head बन गया इसमें यह चूडी डेले की बाद में दुसरी machine में roll thread में यह ऐसा पहले बन जाता है fruit iсь प्रिष्ट होके ऌकर ऐसा आई ग़ेगा ऐसा आएगा कम्प्लीट होगे देखें पहले हैडर मशीन में ऐसा बनेगा आपका यह हैडर बन जेगा नीचे जो चूड़ी है और रोल थ्रेड मशीन में इसमें बनती है इसमें जो माल उदर बनेगा कठा कठा ही जो होगा यह माल जो उदर से यह माल जो उदर से बनेगा है बैडर में से वो सारा माल इसमें डालते हैं इसमें डालते हैं इसमें आटोमेटिक इदर से आके यह पूरा वाइबरेटर सिस्टम लगा हुआ है इसमें आके ऐसे लाइन बनके इदर आता जाता है इसमें फ्रेड में इदर जाके फिर आटोमेटिक फ्रेड जो है डलके नीच हेडर मशीन लगती है ये चार मशीन का सैट है पूरा यह का। लगा के पूरा स्कृरीव जो है जैसे पांच एमैम पंगासयव तक बन जाता है स्मुशिन फशोटा बड़ा कोई भी बना सकते हैं शोटा जिसे चार एम-एम-एम-धैम-दो इम जिसमें supply लैंथ जो होता है इसमें हर टाइब का स्क्रियू जो बन जाता है यह मशीनों में अमल हर टाइब का स्क्रियू जो जैसे जिप्चन स्क्रियू हो गया बॉल स्क्रियू हो गया हर टाइब का जैसे ड्रिलिंग स्क्रियू हो गया हर टाइब का जो स्क्रियू इसमें बन जाता है आप इसमे कि इसका प्रड़क्शन होते भी आप देख सकते हो भी अभी दखा सकता हूँ अभी आप दखाता हूँ कि इसका प्रड़क्शन हो भी आप देख सकता हूँ अभी आप देख सकता हूँ कि इसका प्रड़क्शन हो भी आप देख सकता हूँ सकता हूँ इसका प्रकशन हो भी आप भी आप देख सकता हूँ कि इसका प्रड़क्शन हो भी आप देख सकता हूँ अबी मैं आपको मिशीन जो रनिंग किया था अबी रनिंग करके आपको पूरा दखाया पड़क्शन होती देख लिया आपने कि कैसे मशीन रनिंग हो रहा है पड़क्शन कैसे हो रही है सभी टैप का सक्रू कैसे बनता है अभी मैं आपको इसके राम टील के बारे में आपको बता रहा हूं जैसे इसमें जो राम टील जो वायर स्टेंड के पर रोल लगता जा आपने देखा था वायर जा रही अंदर ज जो भी गेज की चाहिए आपको 8-10 गेज बारा गेज जो वी चाहिए आपको हर साइजिक wàir मिल जाता है और हर साइज का आपका स्कृू बना सकते हो और इसमें जैसे यए अच्छा अब प्रॉफट UP को सकते हैं। अच्छा इसमें प्रवटा बेल्ली आप मलब कम से कम्वी। और मेरी वीडियो अंत तक देखना और मान जो मेरी वीडियो आ होगे आगे नहीं नहीं वीडियो जो है आती रहती है उसमें आपको पूरी जानकारी आगे मिलती रहेगी अब यह आपको जो मैं दखा रहा हूँ यह मशीने जो दखा रहा हूँ यह हमारी अपनी manufacturing है हमारी में इधर factory में मशीनें sampling होती है हम खुद manufacturer है, машiner की मारे पास खान है, इस wire-related हमारे पास और बहुत सारी मशीने हैं, जैसे इस wire-related मारे notebook वाली भी machine होती है मारे पास notebook copy binने वाली wire-related मैं आओ दोस्तो मैं और भी machine आपको देखा रहा हूं जो wire-related है यह देखी है is हमारे यह machine, नजे देखो लेटर सभी मशीने इदर मारी फैक्टरी असेंबलिंग होती है मैं अभी आपको दखा रहा हूँ उस मशीने जैसे ऐसे वुडिन बॉक्स पैकिंग भी हो गया है यह देखिए आप यह बड़ी है लकडी में पैकिंग होके दूर दूर जो इसपोर्ट होती है वहां जाती है यह कांटे वाली तार जो खेतों में बाड़ करते हैं यह इसकी मशीन है यह बारबड वायर वाली मशीन जो है खेतों में बाड़ कर लो कहीं भी बाड़ करते हैं जो अपनी जो बड़ी जगा होती है उसको बाड़ करने के लिए यह आटोमेटिक मशीन है यह वायर के रिट यह इसका वायर स्टेंड है इसका साथ में बारबर वायर का यह वाला और आगे यह यह किल वाली मशीन है किल बनाने वाली वायर के लेटर यह कांटी बनाने वाली जो किल लकडी में ठोकते हैं धवार में लगाने के लिए यह मशीन है तीन इंची वाला है SN3 वाला ये भी SN5 वाला है SN5 ये किल जो है ये किल बनता है इसमें ये बड़ा किल बन रहा है बड़ी मशीन है ये ये देखिए ये ऐसे बड़ा किल ऐसे कांटी जिसको बोलते हैं ये ये सेंट्री के काम में आ जाता है दोबार में लगाने के लिए कहीं कोंट्रकशन के लिए सबी में काम आते हैं के रही जाह कि और सबीमेने में कि कि जगवाली में यह की जगा में की एक कि अई तब ही का आजेगा雞्गा साथ किल विए मशीन लगा सकते हो नहां रिएक और पॉल्शिंग ग्रिंडर एक ही चल ले Capital открыв होही चलेगा ऑर किल वाली कांटी वाली में वहीं चलेगा आपको यह म 열लाओ को वाइर के ररेटल रखाया है हमारे पास वाइर के लेटल में आपको वायर के रिलेटर दखाया है हमारे पास वायर के रिलेटर और भी मिशीन है जैसे बोल्ट बनाने वाली है नाट बनाने वाली है वायर के रिलेटर हमारे पास और बहुत सरी मिशीन हैं आप कोई भी किसी तरह का भी कोई बीजनस करना है हर टाइम का मारे पास मशीन मिल जाता है आप आके मारी factory विजट कर सकते हो आपको यहां वहां से भी order करा सकते हो वहीं से order booking करा हो मशीन ट्रांसवोर्ट से बेई देते हैं आप हमारी मशीन खरीजना चाते हैं देखना हो यहां तो हम ट्रांसवोर्ट से आपको भेजिश सकते हैं सभी मशीन जितनी हैं Pvdork जैसे वुडं ऑक्स में पैकन को का सकती है जा सकती है दो सीधी कड़ी करके भी अब को मिशीन हम भेज सकते हैं और जो हमारी वीडियो है जी मारी वीडियो है पूरा अन तक देखिए ur daily वीडियो जे अपलोड होती है देखते रह न को कि देखते रहोगे फिर आगए आगे आपको नया नया वीजनस जो अपडेट करता है आपको सभी बेगले के बारे में पता चलता रहेगा और आप नया नया बीजनस जो है हमारा देखो हुए तो आपको मला बहुत सरी और भी मिशीनों की नौलेज मिल जाएगी आपकी हमारी वीडियो देखने पर बहुत सर आपका धन्यावाद थैंक्स और मारे चैनल को जो भी आपको पहली बड़ देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दबा लिजिए इससे हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अप्लूट किये जाएंगे उसकी सूचना आपको प्लीज वीडियो में इस नहीं गुप करता हूं कि अपनी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना प्लियो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनेस आडियेस पूंचे सबसे पहले आपके प्लीज